Satyapal Malik जी को राज्यपाल आपने बनाया, पिछले दो दशक से आपकी पार्टी के वरिष्ठ नेता हैं, संवेदनशील राज्य का आपने उनको राज्यपाल बनाया। आज Satyapal Malik जी कहां हैं? आज Satyapal Malik जी अपने निजी घर में दिल्ली में एक पीएसओ लेकर बैठे हैं। जम्मू कश्मीर का पूर्व राज्यपाल एक पीएसओ लेकर दिल्ली के निजी घर में रहता हो। नहीं तो आजकल तो कुछ गुलाम भी हैं जो आपकी पार्टी के भी नहीं हैं, परोक्ष रूप से तो नहीं है, उनको जेड प्लस सिक्योरिटी दे रखी है, उनको साउथ एवेन्यू में बढ़िया सा बंगला दे रखा है। Satyapal Malik जी से क्या खफा हो गए, क्यों खफा हो गए? वो हैं जरा खफा खफा, ये तो सबको दिख रहा है, नहीं तो एक पीएसओ, और वो दो बार चिट्ठी लिख चुके हैं गृहमंत्री को कि मुझे जेड प्लस सिक्योरिटी दी जाए, कोई जवाब नहीं, कोई सुरक्षा नहीं। तो एक तरफ गुलाम गुलाम नबी आजाद और दूसरी तरफ Satyapal Malik जी। तुलना कीजिए, एक भाजपा का वरिष्ठ नेता, आपका चहेता, आपकी चॉइस थी, आपने उनको जम्मू कश्मीर का राज्यपाल बनाया, आज उनको आप सुरक्षा तक नहीं देते। नहीं तो जम्मू कश्मीर में तो कोई डॉक्टर किरण पटेल नाम के एक ठग को भी जेड प्लस दे दी थी आपने। तो Satyapal Malik जी ने ऐसा क्या कर दिया कि उनको आज सजा दी जा रही है? किस बात की सजा दी जा रही है? हम ये सवाल पूछना चाहते हैं, क्या Satyapal Malik जी को ये फाइलें नहीं क्लियर करने की सजा दी जा रही है? कौन सी फाइलें हैं? इंश्योरेंस की एक स्कीम की फाइल है जिसके बारे में वो इस इंटरव्यू में बता रहे हैं, जिसमें 300 करोड़ की घूस की पेशकश RSS के पदाधिकारी द्वारा इन्हें की गई थी। अब इन्होंने RSS के पदाधिकारी का नाम भी खोल दिया, हो गए 48 घंटे से ऊपर। पिछली बार जब बोले थे तो अक्टूबर 2021 में बोले थे, आज तक कोई केस नहीं हुआ। तो कौन इस बात को दबा रहा है, कौन इस बात से डरा हुआ है, कौन इस बात की सजा Satyapal Malik जी को दे रहा है? या तो RSS दे रही है या प्रधानमंत्री कार्यालय दे रहा है, क्योंकि इन्हीं दोनों का नाम लिया इन्होंने।